Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta.
आज बॉक्स ऑफिस पर सलमान और विद्युत जमवाल का तगड़ा मुकाबला, कौन मारेगा बाजी। हाय फ्रेंड, मैं हूं आप देख रहे हैं ब्रेकफास्ट मीडिया नेटवर्क। दोस्तों आज बॉक्स ऑफिस पर एक साथ दो फिल्में रिलीज हो चुकी है, जिसमें सलमान खान की Notebook और विद्युत जामवाल की junglee. वहीं दोनों की फिल्में अलग अलग जॉनर की है, लेकिन इसके बाद भी तगड़ी टक्कर देखने को मिल सकती है। दोस्तों सलमान खान अपने बैनर तले बनी फिल्म Notebook से दो नए चेहरे को लॉन्च कर रहे प्रनूतन बहन और जहीर इकबाल फिल्म में मुख्य किरदार निभाते हुए नजर आए हैं। दोस्तों वहीं अभिनेता विद्युत जामवाल के फिल्म junglee से अभिनेता आशा भट्ट ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत की है। दोस्तों वहीं फिल्म junglee में विद्युत जामवाल बहुत ही अमेजिंग एक्शन स्टंट करते हुए नजर आए। वहीं उनकी film Junglee action packed adventure film है। junglee में विद्युत जामवाल जानवरों के डॉक्टर यानी राज का किरदार निभा रहे हैं। उनका बचपन Elephant रिजर्व में गुजरा, यही कारण है कि उनका जानवरों के प्रति खास लगाव है। दोस्तों junglee का निर्देशक हॉलीवुड के डायरेक्टर chuck russell ने किया। आपको बता दें chuck russell की ये पहली बॉलीवुड फिल्म है जिसका वो निर्देशन किए हैं। वहीं विद्युत जामवाल के अलावा फिल्म में आशा भट्ट, मकरंद देशपांडे, अतुल कुलकर्णी और पूजा सावंत अहम किरदार में नजर आ रहे हैं। अगर हम फिल्म की ओपनिंग डे कलेक्शन की बात करें तो यह फिल्म पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर दो से चार करोड़ तक का कलेक्शन कर सकती है। वहीं सलमान खान की Notebook फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर इसी के आसपास कमाई कर सकती है। वहीं ट्रेड गिरीश जौहर के अनुसार यह एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है जिसकी कहानी कश्मीर पर आधारित है। फिल्म का म्यूजिक काफी बेहतरीन है। फिल्म में फ्रेश कपल दिखाई दे। न्यू कमर्स के चलते फिल्म पहले दिन एक करोड़ तक की कमाई आसानी से कर सकती है। तो दोस्तों आपके फिर से बता दूं, सलमान खान की फिल्म Notebook और विद्युत जामवाल की फिल्म junglee आज सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है। इन दोनों ही फिल्मों में से आपको कौन सी फिल्म पसंद है वो हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
Subscribe my channel and press the bell icon.